ये फाइबर का है या प्लास्टिक का है, ये मेटल का नहीं।
यहाँ पर भी आपको हैंडल मिलता है, इधर भी आपको एक हैंडल मिलता है, इधर भी आपको एक हैंडल मिलता है। नीचे झुकिए आप, पेंटा लिंक सस्पेंशन इसमें मिलते हैं। जो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। सामने देखिए आप, ज़बरदस्त गाड़ी एक Mahindra Thar Roxx five door Thar जिसे आप कहते हुए आए हैं। कीमत काफ़ी ज़बरदस्त है, बारह लाख निन्यानवे हज़ार से स्टार्ट होती है पेट्रोल रियर व्हील ड्राइव, और तेरह लाख निन्यानवे हज़ार से स्टार्ट होती है आपकी diesel rear wheel drive. Base variant से ही अच्छे खासे फीचर्स आ जाते हैं। अब देखिए गाड़ी की लंबाई मैं आपको दिखा देता हूँ। आपने 5 door थार अगर ढंग से नहीं देखी है तो देख लीजिए, दिन के उजाले में देख लीजिए, जो कि कैसी लग रही है मुझे बताना। और जो व्हील साइज़ है इसका थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, 19 इंच के व्हील इसमें मिलते हैं। जो टायर का साइज़ है दो सौ पचपन साठ आर नाइनटीन है इसका। अब बोनेट वगैरह आपको रिजेंबल करता हुआ दिखाई देगा। आपकी जो 3 डोर थार है, आगे आपको जो है एलईडी हेडलैम्प्स वगैरह मिल जाती है, और यहाँ पर आपको डीआरएल्स भी देखने को मिलेगा। ग्रिल जो है थोड़ी सी अलग है, अगर आप देखेंगे 3 डोर थार और इसको देखेंगे तो आपको थोड़ी सी अलग देखने को मिलेगी। इधर आप देख सकते हैं कैमरा है, मतलब कि इसमें 360 डिग्री कैमरा देखने को मिलेगा। हालांकि इसके सारे स्पेसिफिकेशन अभी हमारे पास नहीं है, लेकिन जो जो दिख रहा है मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको एडास भी मिलने वाला है।
और अगर आप नीचे देखेंगे आपको इंजन प्रोटेक्शन भी मिलता है। ये फाइबर का है या प्लास्टिक का है, ये मेटल का नहीं।
साइड से मैं एंट्री करके दिखाता हूँ आपको दरवाज़ा कैसे खुलता है। साइड से जो डोर हैंडल है वो थोड़ा सा ऊपर दिया गया है। ये कुछ इस तरीके से इसकी एंट्री होती है। यहाँ पर आपको फुट स्टेप मिलेगा, इधर आपको एक ग्रैब हैंडल मिलेगा अगर आपकी हाइट कम है और आप गाड़ी में चढ़ना चाहते हैं तो ऐसे आप चढ़ सकते हैं। ये देखिए आप। अब मैं आपको रेयर सीट स्पेस दिखा देता हूँ। आगे जो भाई साहब बैठे हुए हैं उनकी जो हाइट है छः फीट एक इंच है, मेरी छः फीट चार इंच है। मेरा जो लेग रूम है आप देख सकते हैं, और नी रूम आप देख सकते हैं, अंडर थाई सपोर्ट आप देख सकते हैं, और ऊपर हेडरूम आप देख सकते हैं। पैनारोमिक सनरूफ इसमें मिलती है और हेडरूम मिल रहा है मुझे ठीक ठाक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अच्छी बात क्या है कि आप सेकंड रो को रिक्लाइन भी कर सकते हैं अच्छा खासा, ठीक। तो उसके बाद आप हेडरूम चेक कर सकते हैं। और इसमें दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलने वाले हैं, और सेंटर में आपको एडजस्टेबल नहीं मिलेगा, बट हाँ ये काफ़ी छोटा है। अब देखते हैं, अब आप देखिए जो हैंड रेस्ट है, आर्म रेस्ट जो भी कहिए आप, उसमें आपको दो कप होल्डर मिलते हैं। अगर आपने रिक्लाइन करा है तो ये भी रिक्लाइन हो जाता है, ये रिक्लाइन एंगल सही है मेरे हिसाब से। अब इधर देखिए रेयर में आपको एसी वेंट मिल जाते हैं, सी पोर्ट आपको पीछे मिलने वाला है, इधर आप अपना फ़ोन रख सकते हैं। अब चलते हैं आगे की तरफ, आगे क्या क्या मिलता है मैं दिखाता हूँ आपको।
अब आगे वाली रो में क्या क्या मिलता है आपको मैं दिखा देता हूँ। ये है आपका रियर व्हील ड्राइव, क्योंकि यहाँ पर कोई लीवर नहीं है। इधर आप देख लीजिए सेंटर पे आपको इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक यहाँ पर मिल जाता है। अब फ्रंट में देखते हैं, डैशबोर्ड की तरफ देखिए, आपको नया इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। ये आपने देखा होगा आपका X U V three X O में। सॉफ्ट टच मटेरियल का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। स्टिचिंग आप देख सकते हैं वाइट कलर की, ये थीम को मैच कर रही है अंदर वाइट कलर की, और यहाँ पर भी स्टिचिंग वगैरह सॉफ्ट टच मिलता है। और अच्छी बात यह है कि डोर में भी आपको सॉफ्ट टच वगैरह मिलता है। हरमन कार्डन के स्पीकर आपको मिलते हैं। ट्विटर आपका जो है, जो ग्रैब हैंडल में दिया गया है, चारों पावर विंडो है और यहाँ पर सिल्वर फिनिश दी गई है। ये है नई नई गाड़ी, इसमें चार चांद लगाने के लिए हम लगाएंगे इसमें Involve One का मस्क। इसकी जो फ्रेगरेंस है वो मस्की है, काफ़ी मज़ा आने वाला है। चाहे गाड़ी कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, छोटी क्यों ना हो, एक बार रखने की ज़रूरत है और 45 दिन तक भूल जाना है। ये स्पिल फ्री है और साथ के साथ इसकी जो फ्रेगरेंस है आप रेगुलेट भी कर सकते हो यहाँ से। देखिए इनके बहुत सारे परफ्यूम आते हैं, बहुत तरीके के परफ्यूम आते हैं। अगर आपको लेना है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप परचेज कर सकते हैं। ड्राइवर सीट को आप इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं और आप पीछे से डैशबोर्ड का व्यू देख सकते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर भी आपको हैंडल मिलता है, इधर भी आपको एक हैंडल मिलता है, इधर भी आपको एक हैंडल मिलता है। हैंडल की कोई कमी नहीं है। और आपको I R V M भी ऑटो डिमिंग मिलता है, बहुत अच्छी बात है। अब इसको स्टार्ट कर लेते हैं। जो इसका पुश बटन है वो साइड में दिया गया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपका वैसा ही मिलता है जैसे X U V seven double O मिलता है और आपका अब थ्री एक्स ओ में भी आने लग गया है। इधर आप स्टीयरिंग में देखेंगे राइट हैंड साइड में एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, जैसा कि मैंने आपको बताया था इसमें एडास लेवल 2 है, तो ये उस चीज़ के लिए है। अब इसके जो मेन्यू है, इसका जो इन्फॉर्मेशन है ये वैसे ही है जैसे आपको बाकी महिंद्रा की गाड़ियों में देखने को मिलता है। मतलब ये जो 3 डोर थार से बिल्कुल अलग है और वैसा ही आपको लेआउट वगैरह लगभग देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे आपको वेंटिलेटेड सीट्स के बटन मिल रहे हैं। थार 5 डोर में आपको वेंटिलेटेड सीट्स भी मिलने वाली है। और अब इसमें वायरलेस चार्जर भी मिलता है यहाँ पर। अब इस आर्मरेस्ट को देखिए, इसमें ऐसा लगता है कि ये दोनों अलग-अलग हैं, सेपरेटली खुलते हैं, बट ऐसा नहीं है। इसको आप खोलेंगे तो ये सिंगल यूनिट है। यहाँ पर आपको जो है थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाएगा। इधर कप होल्डर देखिए आप, कप होल्डर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और इस थार में ना ऊपर रूफ जो है वो फाइबर की नहीं है, ये आप देख सकते हैं मेटल है। साइड वाला लुक आपको कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताना। और साइड में ये जो क्वार्टर पैनल है उसका जो ग्लास है वो ट्रायंगुलर शेप का है। यहाँ पर आपको जो है फ्यूल लिड मिल जाती है लेफ्ट हैंड साइड में। और ये जो क्लैडिंग वगैरह है आपको सिमिलर लगेगी आपकी 3 डोर थार से। और पीछे की तरफ आइए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो टेल लैंप है वो एलईडी है, लेकिन जो आपकी रिवर्स लाइट और इंडिकेटर वगैरह है वो एलईडी नहीं है। अब इस डोर को खोलते हैं पीछे वाले को, और इसका खुलने का तरीका भी वैसा ही है जैसा आपको 3 डोर में मिलता है। लेकिन जो बूट स्पेस है वो अच्छा खासा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा।
लेकिन हमारे पास अभी इसके नंबर्स नहीं है। इधर आप देखिए, यहाँ पर आपको सब वूफर भी मिलने वाला है हरमन कार्डन का, और यहाँ पर हम्प सा बना हुआ है, वो सब वूफर की वजह से बना हुआ है। सीटें जो है सिक्सटी फोर्टी डाउन हो जाती है। एक बेस्ट पार्ट क्या है कि आप जो है फ्यूल लिड को अंदर से ही ओपन कर सकते हैं, आपको चाबी से खोलना नहीं पड़ेगा। और इस ग्लास में आपको वाइपर भी मिल जाएगा और डीफॉगर भी इसी में मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है, नीचे झुकिए आप, पेंटा लिंक सस्पेंशन इसमें मिलते हैं जो कि आपको स्कॉर्पियो एन में देखने को मिलेंगे। इंजन ऑप्शन दोनों हैं इसमें, पेट्रोल भी है, डीजल भी है। ट्यूनिंग क्या रहने वाली है वो हमको पता नहीं है, अभी कुछ ही देर में हम इसको चलाने वाले हैं, कैसी ये चलती है, कैसा परफॉर्म करती है, थोड़ी बहुत हम इससे ऑफ रोडिंग भी करने वाले हैं और आपको बताएंगे कि क्या है हाल नई वाली थार 5 door का। आपको ये गाड़ी कैसे लगी कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए अपना, भारत माता की जय। रियर डोर के बारे में बात कर लेते हैं। इधर देखिए सॉफ्ट टच मटेरियल भी आपको मिलता है, यहाँ पर स्टिचिंग वगैरह देखने को आपको मिलेगी। यहाँ पर आपको हरमन कार्डन का स्पीकर मिलेगा, यहाँ पर कोई भी बॉटल होल्डर नहीं है।